banka जिला के टाउन थाना क्षेत्र के मजलिसपुर और नवटोलिया के बीच कब्रिस्तान की जमीन को लेकर हुए विवाद में जमकर गोलीबारी और बमबारी हुई है, जिससे आसपास के इलाके में दहशत का माहौल है। वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची। स्थानीय लोगों के मुताबिक 70 राउंड से अधिक गोलियां और 80 से अधिक बम पटके गए। वहीं इस घटना को अवैध बालू खनन से भी जोड़कर देखा जा रहा है। फिलहाल SDPO Dinesh Chandra Srivastava, SDM Manoj Kumar Chaudhary, additional SDM Santosh Kumar मौके पर पहुंचे और मामले की छानबीन में जुट गए। स्थानीय लोगों का कहना है कि गुरुवार की देर शाम मजलिसपुर के कुछ युवाओं ने जबरन बकरी रख ली थी, जिसको लेकर नवटोलिया से विवाद उत्पन्न हुआ। विवाद उत्पन्न होने के बाद कब्रिस्तान से ट्रैक्टर चलने लगे और बालू का उठाव करने लगे। इसका विरोध करने पर दोनों ओर से जमकर गोलियां चली और बमबारी भी हुई। फिलहाल पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की छानबीन में जुट गई।
देखिए, दोनों पक्षों के बीच मामूली विवाद को लेकर के बात आगे बढ़ गई है और पिछले महीने भी हुआ था, हम लोगों ने कार्रवाई की थी, एफआईआर वगैरह भी हुआ था, फिर इन लोगों ने आपस में समझौता कर लिया। अब हम लोग आए हैं उसी की जांच पड़ताल के लिए, एसडीपीओ साहब भी हैं और देखते हैं क्या रास्ता निकलता है।
बम गोली चलने, बम कितने चलने की, कितने लोग घायल हैं, कुछ पता?
बम चलने की सूचना मिली है, दो आदमी के घायल होने की भी सूचना मिली है।
लद्दाख में एलएसी पर चीनी और भारतीय सैनिकों के आपसी मुठभेड़ में भारत की 20 जवान ने अपनी शहादत दे दी। चीन के इस कायराना हमले के विरोध में पूर्व भाजपा प्रत्याशी डॉक्टर मृणाल शेखर के नेतृत्व में amarpur शहर के गोला चौक पर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग का पुतला दहन किया गया। साथ ही चीन के झंडे को जलाते हुए अपना विरोध जताया गया। मौके पर उपस्थित ग्रामीणों एवं कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए मृणाल शेखर ने कहा कि वक्त आ गया है कि हम चीन के विस्तारवादी सोच का विरोध करें। हमारे सैनिक बॉर्डर पर देश की रक्षा के लिए तत्पर हैं। हम सबों को भी भावनात्मक रूप से अपने सैनिकों का मनोबल ऊंचा करने की आवश्यकता है। हम स्वावलंबी और आत्मनिर्भर बनकर चीनी सामानों का बहिष्कार करें, इससे चीन का मनोबल गिरेगा। इस अवसर पर पार्टी के नगर अध्यक्ष प्रदीप गाय, Sambhuganj के मंडल अध्यक्ष दीपक चौधरी, प्रीतम शाह, भाजयुमो के नगर अध्यक्ष सुजीत कसेरा, नगर कोषाध्यक्ष विनीत शाह, कुंदन कुमार, गजाधर कुमार, उदय शर्मा, राजेश भगत समेत दर्जनों की संख्या में कार्यकर्तागण व आम लोग मौजूद थे।
देश के जवान के साथ हम खड़े हैं। हमारे खून का एक एक कतरा बहेगा, लेकिन हमारे सेना का मनोबल नहीं गिरेगा। और देश के काम यदि कोई भी यहाँ का हर युवा तैयार है, जब भी आवाज दी जाएगी हम देश के लिए अपना सर्वस्व लुटाने के लिए तैयार बैठे हैं। भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे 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 वीर जवान अमर रहे।
वीर जवान अमर रहे, वीर जवान अमर रहे। चीनी राष्ट्रपति हाय हाय, चीनी राष्ट्रपति शर्म करो।
banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के अवैध घाटों पर थानाध्यक्ष कुमार सन्नी के निर्देश पर पुलिस के द्वारा निरंतर चलाई जा रही छापेमारी अभियान में शुक्रवार के दिन क्षेत्र के मालदेव चक एवं चोकर मादा चक घाट के समीप बालू लदी दो ट्रैक्टर जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। मामले को लेकर थानाध्यक्ष ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि अवैध घाटों से बालू माफियाओं के द्वारा धड़ल्ले से बालू उठाव किया जा रहा है। सूचना मिलते ही थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक सुनील कुमार, बीके तिवारी, जमशेद खान के साथ अवैध घाटों पर दबिश दिया गया। वहीं पुलिस वाहन को देखते ही बालू लदी ट्रैक्टर के चालक अपने वाहनों को छोड़कर फरार हो गए। मौके से बालू लदी दोनों ट्रैक्टरों को जब्त करते हुए थाना परिसर लाया गया। जब्त दोनों ट्रैक्टरों के संबंध में खनन पदाधिकारी को सूचना देते हुए कार्रवाई की जा रही है। वहीं दूसरी ओर कुछ ग्रामीणों ने नाम नहीं छापने के शर्त पर बताया कि अहले सुबह से ही माफियाओं की टोली क्षेत्र के मालदेव चक घाट, चोकर घाट पर पहुंचकर धड़ल्ले से बालू उठाव में जुट जाते हैं। माफियाओं का नेटवर्क थाना गेट के सामने गोला चौक, पुरानी चौक, बस स्टैंड, मोहम्मदपुर, काली स्थान आदि जगहों पर तैनात रहते हैं, जो पुलिस की हर गतिविधि की खबर माफियाओं को देते रहते हैं, जिसके कारण छापेमारी के पूर्व ही माफिया सतर्क हो जाते हैं। वहीं मामले को लेकर थानाध्यक्ष बताते हैं कि अवैध खनन रोकने के लिए प्रतिबंधित घाटों पर लगातार छापेमारी अभियान चलाई जा रही है। अवैध खनन को रोकने के लिए सभी पुलिस कर्मियों को सख्त निर्देश दिया गया है। किसी भी सूरत में प्रतिबंधित घाटों से बालू उठाव नहीं होने दिया जाएगा। अवैध खनन में संलिप्त लोगों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। पुलिस प्रशासन के द्वारा लगातार चलाई जा रही छापेमारी अभियान से बालू माफियाओं में साफ तौर पर हड़कंप देखी जा रही है। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र की इंग्लिश मोड़ चौक पर भारतीय अटल सेना राष्ट्रवादी के प्रखंड अध्यक्ष अंजनी ठाकुर के नेतृत्व में एलएसी पर शहीद हुए वीर जवानों को कैंडल मार्च निकालकर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए चीन के राष्ट्रध्वज समेत राष्ट्रपति का पुतला दहन किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रवि रंजन तोमर, amarpur विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी सब बिशनपुर पंचायत के मुखिया सुरदेव सिंह, amarpur विधानसभा के भावी प्रत्याशी पप्पू सिंह, रालोसपा के रजनीश सिंह उपस्थित थे। इस मौके पर मौजूद कार्यकर्ताओं ने कैंडल मार्च निकालकर वीर शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित किए एवं मौजूद कार्यकर्ताओं एवं आम लोगों से चीनी सामानों का बहिष्कार करने की अपील की। इस अवसर पर युवा नेता प्रकाश सिंह, जिलाध्यक्ष सोनू सिंह, संत सागर बाबा, फतेहपुर पंचायत के पूर्व मुखिया शिव प्रसाद मंडल, रतनपुर मखदुमा पंचायत के पैक्स अध्यक्ष पप्पू सिंह, निर्मल सिंह, Chandan तिवारी, मनोज भगत, रिंकू सिंह, नरेश मंडल, पिंकू सिंह, रोहित शाह, रालोसपा के रजनीश सिंह, संतोष सिंह, नीलेश कुमार समेत सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ता व आम लोग मौजूद थे।
यूज नहीं करना है। चीन के चीन का कोई भी सामान जो है, कोई भी चीज यूज नहीं करना है। हमारे देशवासियों का, हमारे भारत देशवासियों का सिर्फ यही अनुरोध है, चीन का कोई भी चीज हमारे भारत भारतवर्ष में कोई भी चीज यूज करना हो।
चीन जो किया वो अच्छा नहीं किया, उसके विरुद्ध में हम लोग लड़ेंगे।
चलिए, क्या आपके साधु महात्मा भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे क्या?
हाँ, हम लोग साधु भी शामिल होंगे उसमें।
मुखिया जी
चलिए, तो चीनी सामान का भी विरोध करेंगे आप लोग?
चीनी सामान का पूरा पूरा विरोध करेंगे।
आइए मुखिया जी।
चीनी सामान भारत में नहीं लाने देंगे, भारत में नहीं चलेगा चीनी सामान।
के सम्मान के लिए और चीन ने जो ये हरकत जो किया है, उस घिनौनी हरकत के लिए हम लोग हमेशा चीनी सामान का विरोध करते हैं, बहिष्कार करते हैं, बहिष्कार करते हैं।
और आज आज पुतला दहन भी किया।
और आज चीनी राष्ट्रपति का पुतला दहन करते हुए सभी लोगों को ये, ये करते हैं, आह्वान करते हैं कि हम लोग चीनी सामान का विरोध करते हैं।
banka जिला के समाहर्ता के निर्देश पर बड़ी संख्या में शराब का विनिष्टीकरण किया गया। यह कार्य उत्पाद विभाग के अधीक्षक अरुण कुमार मिश्रा तथा banka के सीओ सुजीत कुमार के सामने सात सौ छियासठ लीटर शराब का विनिष्ट किया गया। यह बातें banka अधीक्षक मद्य निषेध उत्पाद विभाग के अरुण कुमार मिश्रा ने पत्रकारों को बताया। ज्ञात हो कि तेरह थानों के उनतीस कांडों में सात सौ छियासठ लीटर शराब को जब्त किया गया था, जिसमें छह सौ छियासठ लीटर देसी शराब और एक सौ चौवालीस लीटर विदेशी शराब बरामद की गई थी। उत्पाद अधीक्षक अरुण कुमार मिश्रा ने बताया कि प्रत्येक पंद्रह दिनों में समाहर्ता के निर्देश पर शराब का विनिष्टीकरण किया जाता है। एक और जहां बिहार सरकार द्वारा शराब पर पूर्ण पाबंदी लगा दी गई है, वहीं दूसरी ओर शराब माफियाओं द्वारा शराब की तस्करी अभी तक बंद नहीं हुई है। रोज किसी न किसी थाने द्वारा शराब पकड़ा जा रहा है। Rajoun बीडीओ गुरुदेव प्रसाद ने आगामी 2020 विधानसभा चुनाव को लेकर प्रखंड कार्यालय में विभिन्न राजनीतिक दलों के अध्यक्ष, सचिव व कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। बैठक में बीडीओ ने विधानसभा चुनाव के नियमित 155 मतदाता केंद्रों का बूथ लेवल एजेंटों से संबंधित बूथ संख्या के साथ नाम, मोबाइल नंबर सूची उपलब्ध कराने के लिए राजनीतिक दलों से कहा है। बैठक में कई राजनीतिक दलों ने बीएलओ द्वारा सही तरीके से काम नहीं करने के लिए बात भी रखी। वहीं बीडीओ ने राजनीतिक दलों के बीएलए एवं बीएलओ से लिंगानुपात, महिला मतदाताओं की संख्या बढ़ाने एवं मृत वोटरों का नाम हटाने और नाम शुद्धिकरण कराने आदि में सहयोग करने के लिए कहा है। बैठक में BPRO Hemant Kumar Singh, BEO Shivnarayan Thakur, BRP Sanjay Kumar Jha एवं जदयू, राजद, रालोसपा के लोग उपस्थित थे। वहीं इस बैठक में भाजपा एवं लोजपा की ओर से कोई भी उपस्थित नहीं हुआ था। banka जिला के जयपुर बाजार में एक कलयुगी बेटे ने अपनी मां को पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया। यह दुखद घटना शुक्रवार तीन बजे शाम जयपुर बाजार की है। बंद घर में साठ वर्षीय बूढ़ी मां पद्मा देवी बैठकर टीवी देख रही थी। हत्यारोपी पुत्र पवन मंडल ने दीवार फांद घर में प्रवेश कर ईंट से चेहरे पर बुरी तरह वार कर गला घोंट कर मां को मार डाला। दीवार फांदते देख हत्यारोपी की पत्नी पूनम देवी ने गांव में जाकर घटना की सूचना दी।
ग्रामीणों ने रोज रोज की कहानी मानकर थोड़ी देर कर दी। इधर मां की हत्या के बाद पवन अपने पिता रामकृष्ण मंडल को ढूंढ रहा था। इसी बीच ग्रामीणों ने उसे पकड़कर बिजली पोल से बांध दिया। सूचना मिलते ही सहायक अवर निरीक्षक रमेश चौधरी एवं मैनेजर सिंह ने घटनास्थल पर पहुंचकर हत्यारोपी को अपने कब्जे में ले लिया। वहीं इस घटना से पूरा समाज स्तब्ध है। मृतका पद्मा देवी अपने दोनों बेटे एवं पति से अलग रहती थी। इस परिवार में बात बात पर लड़ाई झगड़ा, खून खराब आम बात थी। कई बार पुलिस प्रशासन को भी हस्तक्षेप करना पड़ा था। बड़ा बेटा मुंबई में काम करता है, जबकि छोटा बेटा पवन लॉकडाउन में घर वापस आया है। इसी बीच शुक्रवार को बगैर कोई बात विवाद के उसने अपनी मां की हत्या कर दी। उसकी पत्नी भी उसकी क्रूरता से परेशान है। पिछले साल ही अपनी पत्नी एवं बेटी को लाठी से वार कर सर फाड़ चुका था। अवर निरीक्षक मैनेजर सिंह ने बताया कि हत्यारोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। पिता रामकृष्ण यादव के बयान पर केस दर्ज किया गया है। बांका जिला के amarpur बाजार के पुरानी चौक पर ट्रक और कार की टक्कर में बाइक पर सवार दो युवक जख्मी हो गया। जख्मी दोनों युवक का प्राथमिक उपचार शहर के निजी क्लिनिक में किया गया। मिली जानकारी के अनुसार सलेमपुर गांव निवासी अजीत तिवारी एवं पीयूष तिवारी शहर के बस स्टैंड से पुरानी चौक होते हुए अपने गांव सलेमपुर जा रहा था। तभी भागलपुर से आ रही पुरानी चौक के समीप एक कार में धक्का मार दिया। कार की साइड में पीयूष तिवारी अपनी बाइक से जा रहा था। ट्रक और कार की टक्कर के कारण बाइक सवार को भी झटका लग गया, जिसमें बाइक सवार दोनों युवक मामूली रूप से जख्मी हो गया। वहीं कार और ट्रक की सीधी टक्कर में कार पर सवार लोग बाल बाल बच गए। मौके पर प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि पुरानी चौक संकीर्ण रहने की वजह से आम लोगों के साथ हमेशा कोई न कोई दुर्घटना घटित होने का डर बना रहता है। ऐसे में रात को सड़कों पर चलती वाहनों से आम लोग पूरी तरह से भयभीत रहते हैं। भारतीय जनता युवा मोर्चा बांका मंडल इकाई द्वारा मंडल अध्यक्ष अर्पित आनंद की अध्यक्षता में ककवारा बाजार में श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से भारतीय जनता युवा मोर्चा अध्यक्ष रंजीत यादव उपस्थित रहे। श्रद्धांजलि सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, लद्दाख के गलवान वैली में चीनी सैनिकों के साथ मुठभेड़ में शहीद हुए वीर जवानों के बलिदान को, को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। हमारे सभी शहीद वीर सपूतों को नमन करता हूं, ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि उनके परिजनों को यह दुख सहने की शक्ति दे। वहीं युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने पुष्पांजलि कर दो मिनट का मौन रखा। श्रद्धांजलि सभा में भाजपा युवा मोर्चा जिला मंत्री सन्नी झा, जिला मीडिया प्रभारी जितेंद्र शाह एवं विकास तिवारी, जिला उपाध्यक्ष शशिकांत चौधरी, कौशल झा, सुमित झा, चिक्कू ठाकुर, जितेंद्र सिंह, सिंपल सिंह, अनमोल सिंह एवं अन्य कार्यकर्ता उपस्थित थे।